नमस्कार सतिंदी.com में आपका स्वागत है एक नजर अब तक की सुर्खियों पर साथी अधीरेंजन चौधरी ने ममता बैनर जी को चुनोती दी और कहा कि वो इन विधायकों से इस्तीफा दिलबाकर उनको फिर से चुनाओं में उतारें और अपनी पार्टी के चिन पर जितवा कर दिखाएं चौधरी ने कहा कि जनता ने कॉंग्रेस को वोट दिया था और इनको जिताया था बता दें आजकल ममता बैनर जी बीजेपी से अधिक कॉंग्रेस को खोखला करने में ध्यान दे रही है दिल्ली हाइकोट ने आज उस याजका को खारिज कर दिया है जिसमें सल्मान खुर्षीत की आयोध्या पर आई किताब पर बैन लगाने की मांग की गई थी हाइकोट ने खोशीत की नई किताब सन्राइज ओवर अयोध्या नेशन हुड इन आवर टाइम्स के प्रकाशन प्रसार विक्री और खरीद पर प्रतिबंद लगाने से इंकार करतिया साथी कहा कि अगर आप लेखक से सैमत नहीं है तो इसे ना पढ़ें लोगों को बताएं कि किताब अच्छी तरह से नहीं लिखी गई है और कुछ बहतर पढ़ें NCP नेता और महराश के मंत्री नवाब मलिक ने एक बार और नया खुलासा कर NCP अधिकारी समीर वानखेडे को घेरा है नवाब मलिक ने समीर वानखेडे की मा जाहिदा का मृत्तु प्रमाण पत्र ट्विटर पर साजा किया और दावा किया है कि जाहिदा की मौत के बाद भी वानखेडे परिवार ने फरजी वाड़ा किया और दो अलग-अलग दस्तावेज बनाए मलिक ने दो दस्तावेजों को साजा किया है जो मृत्तु प्रमान पत्र है उसमें समीर वानखेडी की मा का धर्म हिंदू बताय गया है जबकि दूसरा दस्तावेज कबरिस्तान का है जिसमें उनके धर्म को मुस्लिम बताय गया है मलिक ने कहा कि एक और फरजी बाड़ा अंतिम संसकार के लिए मुसल्मान और सरकारी दस्तावेज के लिए हिंदू धन्य है दाउद ध्यान दे बतादन नवाब मलिक का कहना है कि समीर वान खेड़े ने मुसलिम होते हुए फरजीवाडे से दलित कोटे से नौकरी हासिल की बॉंबे हाई कोट से आज नवाब मलिक को जटका लगा है कोट ने कहा कि अगली सुनवाई यानि 9 देसंबर तक नवाब मलिक समीर वान खेड़े के परिवार के बारे में कुछ भी सोचल मीडिया पर साज़ा नहीं करेंगे जस्टिस SJ कथवाला ने कहा कि ये मीडिया प्रचार क्या है जो वैं हर रोज चाहते हैं खासकर अपने दामाद की ग्रफतारी की बाद वैं एक मंत्री हैं क्या उन्हें ये सब करना उचित हैं बता दे न्यायमूर्ती SJ कथवाला और न्यायमूर्ती मिलिन जादब की खंटपीट समीर वानखेडे के पिता ध्यानदेब द्वारा जस्टिस माधव जामदार के आदेश के खिलाफ दायर अपील पर सुनबाई कर रहे थे जिसमें जस्टिस जामदार ने मलिक को कुछ भी पोस्ट करने से नहीं रोखा था और कहा था कि वो बिना सत्यापन के कुछ भी पोस्ट ना करें न्यूज ब्रोडकास्टिंग और डिजिटल स्टेंडर्स अथोरिटी अनि एन्वी डियासे ने टीवी न्यूज चैनल न्यूज नेशन के 6 नवेंबर 2020 के शो जिसका टाइटल है धर्मांतरन जिहाद के खिलाफ की के शिकायत का हवाला देते हुए अपने 15 नवेंबर के अ आला कि इस मामले में ब्रोडकास्टर ने बिना शर्त माफी मांग लिया है इसलिए एन्वी डियासे ने न्यूज नेशन को भविश में साबधान रहने की चेताबनी दी और साथ ही चैनल की वेबसाइट या यूट्यूब या किसी अन्य लिंक से इस शो के वीडियो को हटा करने के खिलाफ शिकायत की गई थी प्धानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज गौतम बुध नगर के जेवर इंटरनेशनल एरपोर्ट का शिलान न्यास किया यूपी प्धानसवद चुनाव से पहले बीजेपी इसका जल से जल शिलान न्यास करना चाहती थी बीजेपी को लगता है कि उसको इससे पर्ष्मि यूपी में फायदा हो सकता है वही इस दोरान पियम मोदी ने कहा कि नॉड़ा इंटरनेशनल एरपोर्ट उत्तरी भारत का लोजिस्टिक गेटवे बनेगा नो ने कहा ये हबाई एड़्डा हजारों लोगों को रोजगार भी देगा कॉंग्रेस महासिची प्रियंगा गांधी ने खाद की किल्लत को लेकर बीजेपी सरकार को घेरा है प्रियंगा ने ट्वीट कर कहा है कि भाजपा सरकार में खाद ना मिलने से किसान त्रस्थ हैं कॉंग्रेस की प्रतिग्या है कि बुआई सीजन के 30 दिन पहले खाद पुर्षों से जादा महलाओं की आबादी हो गई है अब हजार पुर्षों के मुकाबले 1020 महलाएं हो गई है यह अंकड़ा राष्ट्री परिवार और स्वास्थ्य सर्वेक्षन यानि NFHS के सैंपल सर्वे में सामने आया है इस सर्वे को केंद्रे स्वास्थ्य मंत्राले द अब ही भी 929 है जो बताता है कि बेटे की चाहत अभी भी लोगों में है और यह समस्या बड़ी है दिल्ली विधानसुभा की पीस एंड हार्मनी कमेटी ने अभिनेतरी कंगना रनौत को 6 दिसंबर को असेमली में पेश होने के लिए कहा है आम आदिम पार्टी के नेता अब दिल्ली के खार पिलिस स्टेशन में एफ आयार दर्ज कराई थी एफ आयार दर्ज कराने के बाद शिरसा ने कहा था कि वो दिन अब दूर नहीं जब कंगना अभिवक्ति के आजादी का दुरुपियों करने के लिए सलाखों के पीछे होंगी योगी सरकार के एक और मंत्री ने विवादित बयान दिया है मंत्री का नाम रगुरास सिंग है रगुरास सिंग ने कहा कि मदर्सों से आतंकी निकलते हैं और अगर भगवान ने उन्हें मौका दिया तो वे सारे मदर्से बंद कर देंगे उन्होंने कहा कि उत्रपदेश में धाईसों मदर्से थे जो अब बाईस हजार हो गए हैं और मदर्सों में केवल और केवल आतंकी पैदा होते हैं बीजेपी के नेताओं की इस जहरीली बयानवाजी के वज़े से मदर्सों के शिक्षकों पर कई जगों पर हमले हो चुके हैं तिर्पुरा में आज इस थनीय निकाय चुनाव के लिए मददान हो रहे हैं हालांकि तिर्पुरा में निकाय चुनाव के प्रचार के दोरान से ही हिंसा और जट्पों के खबरें आती रही हैं इसी को देखते हुए सुक्प्रीम कोट ने तिर्पुरा सरकार के ग्री सच, राजी चुनाव आयोग और पुलिस माहनिदेशक को ये सुनिशित करने का निर्देश दिया कि हर मतदान केंदर पर केंद्रिय सशेष्टर पुलिस बल यानि C.A.P.F. के जबाने की परियाब तो स पहुँच होनी चाहिए अब तक के खबरों में इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहे है सत्तिहिंदी.com के साथ सत्तिहिंदी का एप डावलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर